समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंह यादव का आज निधन हो गया। सोमवार यानी कि 10 अक्टूबर को सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट पर सपा नेता ने गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में अंतिम सांस ली। खास बात यह है कि यह वही शहर है और वही अस्पताल है जहां आज से ठीक तिरानवे दिन पहले मुलायम की पत्नी साधना गुप्ता ने भी अपनी आखिरी सांस ली थी। वह मुलायम सिंह की दूसरी पत्नी थी और बीजेपी नेत्री अपर्णा यादव की सास और प्रतीक यादव की मां थी। यहाँ बता दें कि साल 2003 में मुलायम सिंह की पहली पत्नी और अखिलेश यादव की मां मालती देवी का निधन हो गया था, जिसके कुछ दिन बाद सपा नेता ने खुद से 20 साल छोटी साधना गुप्ता को दूसरी पत्नी का दर्जा दिया था। साधना गुप्ता इटावा के बिधूना तहसील की रहने वाली थी। 4 जुलाई 1986 में उनकी भी पहली शादी फर्रुखाबाद के चंद्र प्रकाश गुप्ता से हुई थी। यह दंपति 7 जुलाई उन्नीस सौ सतासी को एक बेटे के माता-पिता बने, जिसका नाम प्रतीक यादव रखा गया। इसके दो साल बाद साधना और चंद्रप्रकाश अलग हो गए। इसके बाद साधना गुप्ता सपा के तत्कालीन सुप्रीमो मुलायम सिंह यादव के संपर्क में आई थी। बताया जाता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव की मां मूर्ति देवी बीमार रहती थी। उस दौरान नर्सिंग की ट्रेनिंग कर रही साधना गुप्ता ने लखनऊ से एक नर्सिंग होम और फिर सैफई मेडिकल कॉलेज में मूर्ति देवी का काफ़ी ख्याल रखा। एक दिन अस्पताल में नर्स मूर्ति देवी को गलत इंजेक्शन लगाने जा रही थी, तभी वहां मौजूद एक ट्रेनी नर्स ने उसे रोक दिया और सूबे की ताकतवर शख्सियत मुलायम की मां के प्राण बच गए। कहा जाता है कि मुलायम सिंह तभी से साधना गुप्ता से खासे प्रभावित हुए और यहां से दोनों एक दूसरे के करीब आ गए। साल 2003 में मुलायम की पहली पत्नी मालती देवी का भी निधन हो गया। 23 मई 2003 को मुलायम ने साधना को अपनी पत्नी का दर्जा दिया। बता दें कि साधना गुप्ता के बेटे प्रतीक गुप्ता यादव राजनीति से दूर रहे। हालांकि उनकी पत्नी अपर्णा बिष्ट यादव राजनीति में खासी सक्रिय हैं। गौरतलब है कि साधना गुप्ता की बहू अपर्णा बिष्ट यादव सपा के टिकट पर 2017 में विधानसभा चुनाव लड़ी चुकी हैं, लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली। फिर इसी साल सूबे में हुए विधानसभा चुनाव से पहले अपर्णा ने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ले ली।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।